एक शिक्षक के लिए पत्र। आदरणीय शिक्षक, मैं मानता हूँ कि सभी व्यक्ति न तो सही होते हैं और न ही सच्चे, परंतु आपको सिखाना होगा कि कौन अच्छा है और कौन बुरा। दुष्ट लोगों के साथ साथ आदर्श प्रणेता भी होते हैं। स्वार्थी राजनीतिज्ञों के साथ समर्पित नेता भी होते हैं। उसे सिखाना कि शत्रुओं के साथ साथ मित्र भी होते हैं। समय चाहे लग जाए पर यदि उसे यह सिखा सको तो अवश्य सिखाना कि खुद कमाया हुआ एक डॉलर पाए हुए पाँच डॉलर से अधिक कीमती है। उसे जीवन में मिलने वाली हार को झेलना और जीत की खुशियाँ मनाना सिखाना। यदि हो सके तो ईर्ष्या द्वेष भाव से दूर हटाना और उसे जीवन में छिपी मौन मुस्कान का रहस्य समझाना। जितना शीघ्र हो सके उसे सीखने देना कि दूसरों को आतंकित करने, कटाक्ष करने वाला स्वयं कमजोर, भयभीत और भयाकुल होता है क्योंकि उसके भीतर चोर होता है। यदि उसे दिखा सको तो किताबों में छिपा आश्चर्य तथा ज्ञान का खजाना दिखाना। उसे वक्त देना कि वह आकाश में उड़ते पंछियों के रहस्य, सूर्य की रोशनी में मधुमक्खियों के निनाद तथा हरी भरी पहाड़ियों पर खिले फूलों के बारे में चिंतन कर सके। उसे यह भी सिखाना कि धोखे से सफल होने की अपेक्षा असफल होना सम्माननीय है। उसे सिखाना कि वह अपने विचारों पर दृढ़ता से कायम रहे, चाहे अन्य सभी उसे गलत ठहराएं। उसे यह भी सिखाना कि वह सज्जन के साथ सज्जन हो, पर कठोर के साथ कठोर रहे। वह लकीर का फकीर बनकर निरर्थक शोर करने वाली भीड़ के पीछे कदापि न भागे। उसे सिखाना कि वह सबकी सुने, फिर उसे सत्य की कसौटी पर परखे, तत्पश्चात सही तथा अच्छा ग्रहण करे। यदि सिखा सको तो सिखाना कि वह पीड़ा सहकर भी मुस्करा सके, अत्यधिक की पीड़ा से आहत होने पर भी खुशी के गीत गा सके। उसे सिखाना कि हंसना कैसे से है। उसे यह भी सिखाना कि उदासी में आंसू बहते हों तो उन्हें बहने दे, इसमें कोई शर्म नहीं है। यदि कोई कुछ भी कहता हो तो उसे कहने दे। उसे सिखाना कि सन की लोगों को टाले, लेकिन बहुत अधिक मीठा बोलने वालों से बचने का ख्याल रखे। वह अपने बाहुबल और बुद्धिबल की कीमत पहचाने, लेकिन अपने हृदय और आत्मा की बोली न लगवाए। उसे सिखाना वह भीड़ के जोर में अपने कान बंद कर सके और अपनी अंतरात्मा की आवाज स्पष्ट रूप से सुन सके। यदि उसे लगे कि वह सही है तो सत्य के लिए लड़ सके। उसे सहानुभूति से समझाना पर अत्यधिक प्यार से मत बहलाना, क्योंकि लोहा तपने से ही खरा होता है।
ताप पाकर ही सोना शुद्ध होता है। उसे साहस देना ताकि वक्त पड़ने पर आवाज़ उठा सके। उसे सहनशील बनाना ताकि वह बहादुरी दिखा सके। उसे खुद पर असीम विश्वास करना सिखाना ताकि मनुष्यता पर उसका भरोसा बना रहे। यह एक बड़ा सा अनुरोध है, परंतु क्या आप ऐसा कर सकते हैं? सच मानो, मेरा बहुत छोटा सा साथी है, मेरा बेटा।